यह गाओं का बहुत ही स्यांदार ना जा रहा और मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ इस भीम सिंग गड़ का जोहर कुंड यह रा इस गड़ का जोहर कुंड यह जोहर कुंड है इसका और मैं आपको थोड़ा करीब से दिखाने जा रहा हूँ यह राजोर कुंड और इसके चारोतरप का एरिया इसमें कुछ रास्ता भी है यह रास्ता जाने का इसमें अभी कुछ पेड लगे हुए है और एक खाली पड़ा हुआ है जोहर कुंड भीम सिंग कड़ का इसके आगे दिखें इधर आसपास की छेतर रही है यह देखिए इधर से जिदर से हम आये थे एंट्रिगेट यह इसका एंट्रिगेट था पहले यह एंट्रिगेट सक्ड़े रख रखे जाते थे कि आपकाली निस्तेती में कोई भी सेनिक अंदर गुसे तो उनको रोका जा स है कि और नीचे वह आपको इसकुल दिखाई जा रही है इसकुल दिखाई दे रही है और सायद कुछ देर बाद में मैं कुछ आपको ऐसा दर से दिखाऊंगा जो मिल्कुल बिल्कुल हल्दी गाटी की तरह लगता है आपको हल्दी गाटी और उसके बीच में कोई अंतर को डिफ्रेंस नजर नहीं आएगा डिट्टो हल्दी गाटी की तरह बनाए गया है यह देखिए बड़ाई खूबसूरत नजारा चारत रपका वो सामने खदान जो अब बंद कर दी गई है खदान सब है जितको बंद कर दिया गया है यहां पे कुछ अंडरर्गाउंड टेंग बने हुए है जैसे मैं आपको दिखाता हूं यह अंदर का रास्ता है इसके अंदर का रास्ता भी है साइद बरस बारिष के दिन में पानी भी मिल जाएगा लेकिन अभी साइद शूखा है मैं आपको दिखाऊंगा दे ये ये उसी एक का हिस्सा है ये अंदर जाने का रास्ता उस कुंड के अंदर का मैं आपको अंदर का रास्त थे ये थोड़ा अंदर का कि देखिए ये कुंड जो अंदर कुंड बनाए गया था और इधर से अपनाया आए ये कुंड का रास्ता कुछ यहां पर ना पर ना पर ना नाम खुदेवे ये एक रास्ता है चोटे वाले गड़ के बाहर का बीम सिंग गड़ के गाउं का एक तालाब भी है आपको इसमें इस जगह पे थोड़ा दिखाई दे रहा होगा उस जगह पे रजूम करके हैं यह आपको तालाब दिखाई दे रहा हो गहां बसावा उधर भी आगे कई रास्ते है यह पूरा रगुनात करड़ है इदर से लोहा गरजी का रास्ता भी जाता है इसके इस पहाड़ी के उस तरफ इस पहाड़ी के उस तरफ लोहा गल जो की बहुत ही फेमस जगह मानी जाती है हिस्टोरिकल जहां पे लोहा गल कुंड है कच्छी के रि यह लडिगाटी का नजरता में आपको दिखाने जा रहा हूं स्याम हो चुकी है लेकिन यह रग्णात कटकी एक प्रास्था गागेगा आपको मैं आपको ओर भी वीडियो दिखा सकता हूं इसे अल्दीगाटी का वहसा ही कुछ है देखो आप देख सकते हो दोनों तरफ का रास्ता बिल्कुल अल्दिगाटी की तरफ का और यह रास्ता है और देखागी चलते रही है यहाँ पे कुछ फोटोज भी हो रहे है और यहाँ का पत्थर भी देख सकते है थोड़ा लाल है वहां का पत्थर कुछ अलग है यहां का भई पत्थर कुछ लाल है देख सकते आप बिल्कुल आप हल्दी गाटी की तरह देखोगे हल्दी गाटी यह देखो बिल्कुल हल्दी गाटी की तरह भी विव आएगा आपको एकदम हल्दी गाटी की तरह हल्दी गाटी पर इसा ही रास्ता है आपको दिखा सकता हूं देखिए बड़ाई स्यांदार ना जारा जब मैंने हल्दी गाटी को पहली बार देखा था तो मेरे को लगा था कि हम रोगनौत के डियाब करी गाव में आच चुके है वेसाई यूटन जहां पर बहुत ही खतरनाक मोट यह देखी रास्ता बहुत एच्छी तरीके से पाकिया आपको मैं थोड़ी देर बाद में यह अल्दी काटी का व्यू हल्दी काटी तो सोरी यह रगनौत कट के डियाब करी का व्यू है डियाब करी जाने का रास्ता जो पहा गोड़ी मास तरीके से यह ट्रांसपोर्ट कि यह देखिए मैं आपको यू दिखाने जा रहा हूं दिरे दिरे बहुत इस नहीं जा रहा है आपको लगेगा कि आप हल्दी काटी हाई हुए हूँ साहे हल्दी काटी फेमस है लेकिन उस्से यह खुश्य नहीं जा रहा है जा जाते हुए यह देखिए पाडीओ के चैतर से नीचे जाते हुए हुए पूरा रासवाब लुथ है लेकि कुछ पाहिक साते हुई जिखें देखिए बहँ है फारए नहीं तरीकते श्ये बालाजी चानतरीके से लिए वह पालारे यह ए भालाजी का मंदीर श्या पून और यह आपको जो दिखरें निचे तरगारीश को तो काप्य फुरा नहीं है और यह देखिए आपको आपको देख सकते हैं नहीं सकते हैं पेदल लोग भी मिलेंगे आपको यह एक मोड है जिस पर काफी एक्सिडेंट हुए है और हम इस मोड से अभी गुजर रहे हैं रोज का काम है ना माना बाकी देखो यह आपको दिखाए देगा आपको पीछे देख सकते हैं पीछे बाइक आई हुई और वो देखो मंदिर एक और मंदिर पीदर की तरफ जाओगे तो आपको कुंद मिलेगा यहाँ पे स्री किस्ना जी का मंदिर भी है रहा ठाकुर जी का मंदिर है उदर और बोले नाज जी का भी और आप माता जी का मंदिर उसके वो जो आपको दिखाए देरा मंदिर अव माता जी का मंदिर है यहाँ यह लग जो एक अपर आपके अपको लगा अपको कि अधर हम पहुंच चुके है ठोड़ी सह थकाओट लग रही होगी आप थकाओट लग रही है क्या वापता है तो अज बड़ा दोस्त था और आज जो भी कावन सोच गाए थे पुरा-पुरा हो गया है क्या आज मज़े आए बिल्कुल बहुत ज़्यादा ही दोगी है ठीक है बहुत अच्छा लगा गुरू परिवार का ये वीडियो देखने के लिए आपका दन्यवाद प्लीज अच्छा लगे तो लाइक करें कमेंट करें और और भी अच्छा लगे तो शेर भी जरूर करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेड आइकन को दबा के इसको सब्सक्राइब करें और साथ इस बेल आइकन को क्लिक करें जिससे अगर नए वीडियो है तो आपको प्राप्त हो जाएंगे